Hello friends, welcome back to my YouTube channel mister Ashish tech पर आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ coreldraw में apple logo कैसे बनाएं। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आपको सिखाता हूँ। मैंने पहले से ही coreldraw को ओपन कर रखा है। अब apple logo बनाने के लिए सबसे पहले सर्कल टूल का यूज़ करना है। आपको सर्कल टूल पे सेलेक्ट करके कंट्रोल दबा के एक सर्कल को ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। अब आपको कीबोर्ड में प्लस का निशान होगा, आपको उसको प्लस के निशान को दबाना है, इससे आपकी कॉपी हो जाती है। तो कॉपी होने के बाद ऊपर वाले सर्कल को सिलेक्ट करना है और आपको शिफ्ट से राइट की ओर लेके जाना है। अब आपको दूसरे सर्कल को शिफ्ट दबा के सिलेक्ट करना है और ऊपर दिखाई दे रहा होगा ऑप्शन वेल्ड का, उस पर क्लिक कर लेना है। इस तरह की शेप आने के बाद आपको एक साइड से आपको सिलेक्ट करना है और शिफ्ट दबा के अंदर की ओर मूव करना है। आपकी इस तरह की शेप आने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है जो आपको दिखाई देगी। बहुत सारी लाइनें हैं, पर आपको टू पॉइंट लाइन का यूज़ करना है। आपको इस टूल को सिलेक्ट करके शिफ्ट दबा के नीचे की ओर लेके आना है। आपकी एक लाइन ड्रॉ हो जाएगी। फिर आपको एप्पल के लोगो को सिलेक्ट करना है, कीबोर्ड से ई दबाना है और फिर सी दबाना है, दोनों से सेंटर होता है। अब आपको स्मार्ट टूल का यूज़ करना है। नीचे आपको स्मार्ट टूल दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करना है और आपको एक साइड के एप्पल को क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आपको इसको उठा लेना है और इसको डिलीट कर लेना है। अब आपको क्या करना है, लाइन डाल देनी है। आपको राइट बटन दबा के कोई भी कलर कर लेना है और आपको ऊपर एक्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर लेफ्ट क्लिक करके इसको कलर को रिमूव कर देना है। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अब आपको एनवलप टूल का यूज़ करना है। एनवलप टूल को सिलेक्ट करना है और आपको नीचे की ओर ये ब्लू ब्लू डॉट दिखाई देंगे, आपको इसको बीच वाले को डिलीट कर लेना है और आपको कोने वाले को सिलेक्ट करना है और शिफ्ट दबा के अंदर की ओर मूव करना है। अब आपको क्या करना है, अब आपको बीच वाले को पॉइंट को डिलीट कर देना है। चलिए अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, वो प्लस से कॉपी कर लेना है और इस साइड से कंट्रोल दबा के दूसरी साइड पलट लेना है और आपको शिफ्ट दबा के दूसरी साइड को सिलेक्ट करना और आपको वेल्ड का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर लेना है। तो अब आपको क्या करना है, थोड़ा जूम करना है और आपको शेप टूल का यूज़ करना है। शेप टूल सेलेक्ट करके आपको ये इस तरह के पॉइंट्स दिखाई देंगे जो कि आपकी लाइन थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी है, इसको डिलीट कर देना है।
और नीचे से भी ऐसे ही कर लेना है। अब आपको थोड़ा सा उसको ऊपर से नीचे की ओर मूव कर लेना है। इस तरह से आपकी एप्पल की शेप आ जाएगी। तो अब क्या करना है, इसमें आपको ब्लैक कर, कर लेना है और जूम करना है। अब आपको इसमें शेप टूल को सिलेक्ट करना है और आपको ये बीच की इसको सिलेक्ट करना है। और अब आपको ये दिखाई देगा ज्योमेट्रिक नोड, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको नीचे ऐसे ही कर देना है। अब आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, इस तरह से ड्रॉ कर लेना है और आपको यहाँ पे रख लेना है और उसको एप्पल को शिफ्ट से सेलेक्ट करना है और आपको ये ट्रिम पे क्लिक करना है। अब इसको डिलीट कर देना है, फिर से सर्कल ड्रॉ करना है। फिर आपको कंट्रोल डी पे प्रेस करनी है। फिर आपको क्या करना है, इस तरह से मूव करना है, शिफ्ट को प्रेस कर। और अब आपको स्मार्ट फिल को टूल को सिलेक्ट करना है और आपको उसके बीच में क्लिक करना है और साइड में दोनों सर्कल को डिलीट कर लेना है। इसमें ब्लैक कलर फिल कर लेना है और आपको ये बिल्कुल ऊपर ले जाके रख लेना है। फिर आपको ऊपर वाले इस पत्ती को सिलेक्ट करना है और आपको इसको थर्टी या ट्वेंटी फाइव डिग्री में रोटेट करना है इस तरह से। अब आपको ऊपर ऑप्शन दिखाई देगा मिरर का, आपको मिरर पे क्लिक करना है। ये अब इसको पत्ती पे सेलेक्ट करके शिफ्ट को प्रेस करके मूव करना है इस तरह से। आपका apple logo बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए इतनी अच्छी वीडियो, इतनी अच्छी ट्रिक लेके आता हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हो। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो थैंक्स फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।